कुछ नई बसिक स्टेप के साथ तो चलो शुरुबात करते हैं फिर्स स्टेप है हमारा राइट लेग थोड़ा सा उपन करना है और हैंग्स को इस तरह से हम लोग टर्ण करेंगे फिर left hand, see 1, 2, 3, 4 तो यह होगा हमारा step number 1 अब हम करेंगे step number 2 step number 2 हमारा क्या है? twist करना है, like this, okay? दोनों है नीज को bend करने है, like this दोनों लेट को इस equal position में रबके नीज bend करना है, like this, hands, chest के सामने आने चाहिए and जो हमारी कमर है, उसको हम check करेंगे इस तरह से, okay? ना चलो शुरुआत करता है, 1, 2, 3, 4 after 4, you will jump, like this jump कैसे करने है, jump हम लोगों को toes के उपर करना है, like this, alright children? और दोनों hands को throw करने है, fingers पूरे open होने चाहिए, इस तरह से मैं एक बार फिर से दिखा थी हूँ, 1, 2, 3 and 4 yes, तो यह हो गया हमारा step number 2 अब मैं सिखा थी हूँ, step number 3 step number 3 में हम लोगों को क्या करना है, see, देखना है इस तरह से, कैसे देखोगे? left hand, forehead के पास, little bit bent front side and half turn your upper body, like this यह hands ऐसे ही रहे रहे रहा, 1 alright children, फिर क्या दिखाना है? moon, moon कहां पे रहता है? yes, sky में रहता है, तो वहां पे दिखाना है moon then again, twist, alright, मैं एक बार फिर से दिखाती हूँ one, two, three, alright children, तो यह हूँ गया step number three अब हम लोग करेंगे step number four step number four क्या है? अपने birds देखा है? तो birds कैसे sky में flight करते हैं? उसी तरह हम लोगों को भी करना है, like this hands, दोलो hands को loose छोड़ना है, उपर से वापस नीचे लाना है, hands up, then down up and down, then turn, like this alright children, मैं एक बार फिर से दिखाती हूँ one, two, then three तो यह सारे step हम लोगों को music के साथ करने हैं, तो चलो शुरुआत करते हैं करते हैं तो यह हो गया हमारा वेलकम उटम हावस का पार्ट थ्री थैंक यू चिल्ट्रें